Hello friend, very very good morning. कैसे हैं आप सभी? होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे। तो मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो यहाँ मॉर्निंग में ना मैं बहुत ही बिज़ी अपना शेड्यूल बता रही हूँ आप लोगों को। और अभी तो मतलब कुछ दिनों में नवरात्रि भी आ जाएगी और बच्चों का एग्ज़ाम भी मतलब साथ में ही बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ने वाला है। और अभी भी बच्चों का रिवीजन स्टार्ट है, तो बच्चों के मतलब आ, बच्चे क्रिकेट नहीं जा रहे हैं और बच्चों को प्रॉपर मतलब कि सुबह उठाना है टाइम पे और बच्चों को पढ़ाने के लिए बैठाना है। और उसके पहले मतलब मैं अपने आप पे भी ध्यान नहीं दे पा रही हूँ। अपना मतलब आ, सुबह का पूजा पाठ हो गया, नहा धो ली हूँ और आ, ये अदरक वाली चाय पी रही हूँ क्योंकि मैं पहले फ्रेश हो जाऊँ, मतलब माइंड एकदम फ्रेश हो जाए थोड़ा, क्योंकि मुझे एनर्जी होगी <laughs> तब भी ना मैं पूरा घर परिवार अपना संभाल पाऊँगी। और मेरे दोनों ही ट्विंस है ना मेरी दोनों, आ, आप लोग को मतलब काफ़ी ज़्यादा कमेंट भी आया था, तो दोनों मेरी जुड़वा लड़की हैं, हाँ, दोनों ट्विंस गर्ल्स हैं मेरी। तो उन लोगों को पहले ब्रेकफास्ट करके मुझे उन लोगों को बैठाना पड़ेगा खाने मतलब पढ़ाई के लिए। तो दोनों जन को एक साथ संभालना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल का काम है, लेकिन ठीक है, अब थोड़ी बड़ी हो गई है तो थोड़ा इजी लगता है। और जब थोड़ी छोटी थी ना तो बहुत ही मतलब टफ वाला काम था। तो यहाँ पे ब्रेकफास्ट बना दे रही हूँ, मतलब रात का थोड़ा चावल था तो उसे लेफ्ट ओवर थोड़ा सा जीरा राइस मतलब बना रही हूँ, थोड़ा सा फ्राई करूँगी उसमें आ, कांदा और सींगदाना, कड़ी पत्ता ये सब डाल के। तो मेरे प्लांट का ही कड़ी पत्ता था <laughs> और कड़ी पत्ता घर पे नहीं था तो प्लांट में था, तो देखो मैं लेके आ गई हूँ उसे धो के, इसे भी डाल दूँगी तड़के के लिए। और प्लांट में लगा लो ना तो यही फ़ायदा ज़्यादा है और उसकी महक भी बहुत अच्छी आती है। बच्चे लोग को बैठा दूँगी मतलब खिला पिला के, इसलिए ब्रेकफास्ट बना रही हूँ। और जब बच्चे लोगों का एग्ज़ाम हो जाता है ना और दोनों जन एक ही मतलब एज की हैं तो और दोनों साथ में ही, तो बहुत ज़्यादा टफ काम हो जाता है। तो यहाँ मॉर्निंग में मेरा जो पानी है वो पहले मैं पी ले रही हूँ, क्योंकि मैं अगर स्वस्थ रहूँगी तो ही पूरा घर चल पाएगा, क्योंकि सारा काम मेरे ऊपर ही है। तो यहाँ पे मैं चावल फ्राई भी कर दूँगी, मतलब एक बिरयानी टाइप में ऐसा बना रही हूँ। तो यहाँ इन लोगों को उठाऊँगी और इन लोग अभी सोई हैं तो थोड़ा इन लोगों के साथ में मस्ती करके इन लोगों को उठाऊंगी, क्योंकि सुबह सुबह ज़्यादा चिल्ला देती हूँ तो दोनों रोने लग जाती हैं, मतलब ज़ोर से ज़बरदस्ती उठाती हूँ तो, तो इसीलिए उन लोगों को थोड़ा प्यार से एकदम महका के उठाना पड़ता है। तो उन लोग उठ उन लोग उठ के ब्रश करने गई, उन लोगों को उठा, जितना टाइम सुनाने में लगता है ना उतना ही टाइम मुझे उठाने में भी लगता है उन लोगों को। और जब उठ जाती है ना तो अपना काम अच्छे से कर लेती हैं, और जब तक सोई रहेंगी ना तब तक काम मतलब बहुत ही टफ काम है।
और मतलब मैं करूँ ना ज़बरदस्ती तो उन लोग रोते रोते उठेंगी तो फिर पूरा दिन मतलब <laughs> समझ सकते हैं कि सुबह का उठना मतलब खुश होके उठना, माइंड एकदम अच्छा करके तो अच्छा लगता है। अगर सुबह सुबह ही रोने लग जाएंगी, रोते रोते उठेंगी तो फिर पूरा दिन ही उन लोगों का वो हो जाएगा। तो यहाँ मैं कपड़ा धो के रखी थी बाथरूम में, कपड़ा भी डाल दी हूँ, फैला दी हूँ, सूखता रहेगा। और मतलब इन लोगों को स्कूल जाने से पहले सारा काम भी रहता है, इन लोगों की पढ़ाई भी रहती है, घर का टोटल काम भी रहता है। तो आज मैं आप लोगों के साथ में यही शेयर कर रही हूँ अपना बिज़ी रूटीन मॉर्निंग का और बच्चों का एग्ज़ाम प्रिपरेशन, मतलब बहुत ज़्यादा <laughs> रफ़ एंड टफ है। तो यहाँ पे गादी भी उठा रही हूँ। आजकल बच्चे मेरे ना इतना बिज़ी हैं कि ये सब काम मुझे ही करना पड़ जा रहा है, दोनों का सब, ये सब बिस्तर, तकिया, मतलब पिलो, अरे बाप रे, ये सब उठाने में फिर बिछाने में हालत एकदम ख़राब हो जा रही है। तो दोनों को एक बार उठाओ, फिर रखो, फिर लेके आओ, मतलब यही है। वो सारे उनके बेडरूम में मैं रखूँगी बच्चों के, और यहाँ का सारा बिस्तर जो है कि ये प-, मतलब मैं लगा दूँगी, जिससे कि मतलब, थोड़ा घर एकदम ढंग का लगे, क्योंकि घर एकदम बिखरा बिखरा मतलब मूड ख़राब हो जाता है ना। तो एक बार पहले घर में सुबह की झाड़ू लगा देती हूँ और बिस्तर सारे सही कर देती हूँ, फिर साइड बाय साइड काम होता रहेगा, क्योंकि मैंने अभी लंच भी नहीं बनाया है, क्योंकि मॉर्निंग में ही नाश्ता और लंच दोनों बना लेती हूँ, लेकिन आज मुझे लेट हो रहा है काफ़ी ज़्यादा और सुबह मेरी आँख खुलती ही नहीं है, कितनी भी कोशिश कर लो टाइम पे आँख खुलती ही नहीं है। रोज़ मैक्सिमम कुछ ना कुछ तो दस मिनट पाँच मिनट और सो लेते हैं और सो लेते हैं, तो मतलब उसमें पूरा आ, वो हो जाता है। तो यहाँ बच्चे लोगों को बैठा दी हूँ पढ़ाई करने के लिए, क्या देख रही हूँ कि क्या बाकी है क्या नहीं है, तो वो उन लोगों को एक बार बता देती हूँ। और मैं एकदम प्रॉपर उन लोगों को बैठा के पढ़ाती नहीं हूँ, मैंने उन लोगों को ट्यूशन डाल रखा है, क्लास मतलब एक्स्ट्रा स्कूल से अलावा उन लोग वहाँ पे कर लेती हैं। मैं मतलब देखती हूँ, बस मैं देखने का काम करती हूँ अपने बच्चों का कि मेरे बच्चों ने कौन सा पोर्शन बच्चों का बाकी तो नहीं रह गया है, लिखने का काम या मतलब पढ़ाई कर रीड करने का या राइटिंग का। तो मेरा यही सारा काम रहता है बच्चों लोगों का देखने का। बाकी उन लोग अपना क्लास में आ, सब कुछ कर लेते हैं, लेकिन एग्ज़ाम के टाइम में मतलब ये सब थोड़ा झाँका ताकी मचा देती हूँ उनकी पढ़ाई में। बाकी और मैं कभी इन लोगों को देखती नहीं, इन लोग बाकी अपना सब कुछ आ, कर लेती हैं। थोड़ा सा जो डिफ़िकल्ट होता है वो मुझसे बस हार्ड कुछ आ, रहा तो पूछ लेती है, नहीं तो बाकी अपना क्लास में स्कूल में कर लेती हैं। इन लोगों का टिफ़िन भर के मैं आ, थोड़ा सा चावल बच गया था तो उन लोगों ने बोला मम्मी चावल बहुत अच्छा बना, आप मुझे इसे टिफ़िन में भी दे दो। तो मैंने वो चावल टिफ़िन में भी दे दिया। और यहाँ बना रही हूँ रोटी सब्जी।
आज किचन में सब्ज़ी पूरी ख़त्म हो चुकी थी। आज मतलब <laughs> लक बाई चांस आज सब्ज़ी फ्रिज में एक भी नहीं थी, सब कुछ ख़त्म था। तो सिर्फ आलू कांदा था, टमाटर था। तो आज सिर्फ उसी की आलू कांदे और टमाटर की सब्ज़ी बना रही हूँ और रोटी बनाऊँगी लंच के लिए। तो यहाँ आलू काट के रखा हुआ है और आलू का छौंका लगा दूँगी और आज बनेगी आलू की और टमाटर की सब्ज़ी रसे वाली, बहुत ही मस्त लगती है। इसे चावल के साथ खाओ चाहे रोटी के साथ खाओ। तो यहाँ पे आटे का डब्बा भी ख़त्म ही हो रहा है आटा, तो डब्बे को भी धोऊंगी और आटा लगा लूँगी। और वहाँ उन लोग पढ़ भी रहे हैं और पढ़ाई हो जाएगी तो उन लोग नहा धो के फिर स्कूल के लिए अपना कपड़ा वपड़ा पहन के रेडी हो जाएंगे। तो यहाँ देखो उसकी पढ़ाई करते करते वो देखो मेरा कपड़ा पहन के आ गई मुझे बताने के लिए, मेरा नाइट शूट है <laughs> और वो मस्ती कर रही है। वो ऐसी ही करती है, कुछ भी पहन लेती है, कभी मतलब वो मेरा पहन लेगी, कभी अपने पापा का टी शर्ट पहन लेगी। तो बच्चे जब बड़े होते हैं ना थोड़े थोड़े, तो बच्चों को कुछ ना कुछ मतलब ऐसा उटपटांग करने का मन करता ही करता है। <laughs> तो यहाँ ना मैं मतलब रोटी बना दे रही हूँ। और सुबह सुबह जब मैं कहा अपना लंच और ब्रेकफास्ट दोनों बना लेती हूँ ना, तो किचन के काम से छुट्टी हो जाती है। लेकिन अब क्या बताऊँ मैं, मतलब गर्मी भी बहुत हो रही है और देखो मैं यहाँ पे मतलब हो जाता है कभी-कभी बच्चों की पढ़ाई है ना, तो फिर वहाँ पे थोड़ा टाइम अगर दे दूँगी ना तो किचन में लेट हो जाएगा। अगर किचन पूरा कंप्लीट करके जाऊँगी तो फिर बच्चों को नहीं टाइम दे पाऊँगी। तो इसलिए अभी मतलब थोड़ा बहुत टाइम टेबल मतलब घर का तो वो मैक्सिमम ऊपर नीचे होगा ही होगा जब तक एग्ज़ाम नहीं हो जाती। और एग्ज़ाम होने के बाद मैं तो और भी ज़्यादा मैं <laughs> लेज़ी हो जाऊँगी। एक्चुअली स्कूल रहता है ना तो मतलब उस हिसाब से मतलब टाइम सेट रहता है और उसी हिसाब से रेगुलरी का रूटीन बना रहता है घर का। और जब स्कूल की छुट्टियाँ हो जाती है ना तो फिर हम लोग को क्या है, हाँ ब्रेकफास्ट कर लिया आराम से काम होगा, ऐसा हो जाता है मेरा। मेरे साथ तो ऐसे ही होता है, आप लोगों के साथ में कैसा लगता है और आप लोगों को मेरा ब्लॉग कैसा लग रहा है कमेंट में ये भी बताइएगा। तो यहाँ बच्चे लोग को आ, सारा काम हो चुका है, टिफ़िन भी दे दिया, किचन का काम भी पूरा निपटा दिया मैंने। और बच्चे लोगों ने देखो नहा धो के यूनिफॉर्म पहन के रेडी हैं। बस इनकी चोटी बनानी मुझे पड़ जाती है दो पोनी, क्योंकि ये नहीं बना पाती हैं तो मुझे ही बनाना पड़ता है। तो इन लोगों का बाल बना के इन लोगों को तैयार करके फिर स्कूल के लिए मैं रेडी कर देती हूँ।